आप देख रहे हैं News9 भारत, रखे आपको सबसे आगे कर्मियों का आरोपे की सरकार दौरा उन्हें तमाम तरह के बत्तों का अस्वासन दिया गया था, जो कि गुजरे दो सालों से नहीं दिया जा रहा है, जिसके चलते उन्हें देश में अभी हर्ताल का सारा लेना पढ़ा है, मुख्याले के राश्टी ग्रामिर आजी का मिसन के अब इस्पर कर्वियों दौरा हर्ताल की जा रही है, हर्ताल के दौरां का बाइसकार कर दिया गया है, मुझरे दो सालों से उनके तमाम तरह सरकार रोक लगा दी गई है, जिसके चलते हम से जुल्ड़ कर ना पड़ाये जिसके चलते हम मियर्शन से जुड़े कर्मियों को देश Sexual का सारह लेना पड़ाये कैना कि यहたい तो जल्दी हरत्युत धन्हाशन का रूप Turkish कर लेगी जिसके जिम्मेर्धार meta बहां करने की मोंंग है नीच्राइन भारत के लिए मुहम्मद आजाद चौधरी की रिपॉर्ट कि समय हम लोग अजीब कामिशन के अंतरगत एचार पॉल्सी को लागू करवाने के लिए हम लोग लगातार आज 14 दिन भी हरताल पॉर बैठे हुए हैं लेकिन अभी तक किसी प्रकार से कोई सुनवाई राज इस तर से नहीं हो पा रही है और लगातार ये प्रियास में हैं कि हम लोग जब तक हम लोग की मांगे पूरी नहीं की जाएंगी हम लोग लगातार ऐसे ही हरताल करते जाएंगे कितना भी दवाव हम लोगों की उपर पड़ता है लेकिन हम लोग धुगेंगे नहीं क्योंकि हम लोग का ये जो मानदे है वो बढ़ाना चाहिए जो कि आज चार साल से इन्हों नहीं पड़ाया है जितने भी 6 साल-7 साल पुराने जो कर्मचारी हैं जिनको समीता से हटा कर थर राजस्तर के लोग नहीं कर पा रहे हैं और इसके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे जो मिशन निदेशक महोदे हैं वो चाहते तो हैं कि HR policy लागू हो लेकिन उनके उपर भी जो बैठे हुए हैं वो अधिकारी लोग यह नहीं चाह रहे हैं कि इनका कुछ मान दे या इनकी salary increment हो क्योंकि हम लोग outsourcing से हैं third party से हैं तो हम लोग को उतना तवज्ज़ जो है वो नहीं दिया जा रहा है हमारी सरकार से यही निवेदन है कि हम लोग का नियमिती करण करते हुए 60 वर्स तक के लिए हम लोग को नियमित कर दें भले संविदा में रखें लेकिन हम लोग को परियोजनाओं से जोड़ कर रखें क्योंकि हम लोग भी अब लग बग उन 40 साल के पार भी होने वाले हैं तो किसी को भी आगे चलके नोकरी यतनी जल्दी मिलने वाली नहीं है देखिए हम लोग पिछले कई बरसों से उत्तर प्रदेश राजग्रामी रजजी का मिशन में काम कर रहे हैं और हम लोग HR पॉलसी को लेके हरताल पर हैं साथ में हम लोग जो ट्रांसपर की नीती थी उ उनको निकाल दिया गया तो उनको भी बाप से चाहते हैं तदा हम लोगों के दोरा जो पहले हमें बताया गया था भरती के दोहरान कि आपको एचार पालपॉलسी लाग Ak WH जागए और उनमें परकार के जो प्वामें भथ्तों को दिया जाएगा लेकिन पिछले दो वरसों स पर सभी बिकास भबन पर अपने धरणा पर बेटी पोई समय-सीम निष्चत नहीं की गई है तो जो प्रजेस अध्यक्षे द्वारा बोला गया वो यह कहा गया कि सभी लोग अपने साथ में जब तक हमारी चीजों को मान नहीं लिया जागा तो जब तक हम लोगों धर्णा प्रदस्यत करना है लेकिन हम लोग जबर जत्ती कोई अलग से चीज़ें नहीं मांग रहे हैं हम लोगों को भरती के दोहरान एचर पॉलसी बताई गई ती या दी गई थी उसी के अनुसार हम लोग डमांड कर रहे हैं कोई हम सासन के लिए फिलाल इतना ही काफी बने रहे हमाए साथ छोटी से बड़ी खबर जानने के लिए निज़नाइन भारत पर अब चाहूंगे ज अजाजब नमश्का